सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल का आपने नाम सुना होगा। तो ट्राइब्यूनल्स हमारे पार्ट 15 ए में है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के थ्रू इन ट्राइब्यूनल्स को हमारे संविधान में जोड़ा गया। आर्टिकल 323 ई, आर्टिकल 323 बी इनसे डील करते हैं। अगर आप सेंटर के लेवल पे एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल की बात करो तो वो आते हैं आर्टिकल 323 ए के अंदर। अगर आप स्टेट के लेवल के एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स की बात करो वो भी आर्टिकल 323 ए के अंदर आते हैं। तो आर्टिकल 323 ए के अंदर सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स भी आते हैं, स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स भी आते हैं। हालांकि कुछ ऐसे भी ट्राइब्यूनल्स हैं जो कि किसी और पर्पस के लिए बनाए जाते हैं। देखिए, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज हैं उनके लिए होते हैं, कुछ एम्प्लॉयज में नहीं आते हैं, जैसे मिलिट्री वगैरह के जो पर्सन होते हैं उनके बारे में बताऊंगा। स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल के अंदर स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज आते हैं। ट्राइब्यूनल फॉर अदर मैटर्स के अंदर कोई भी चीज़ आ सकती है। तो इलेक्शंस टू पार्लियामेंट पे एक ट्राइब्यूनल बना दिया, लैंड रिफॉर्म्स बना दिया, टैक्सेशन बना दिया, रेंट और टेनेंसी राइट्स बना दिया। तो आर्टिकल 323 ए के अंदर जो कंटेंट है और आर्टिकल 323 बी के अंदर जो कंटेंट है, इसके डिफरेंस को आप समझेंगे। तो सेंट्रल और स्टेट आर्टिकल 323 ए के अंदर और tribunals for other matters article 323 B के अंदर। हमारे देश में सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स कहाँ कहाँ पे हैं, उनकी बेंचेस कहाँ कहाँ पे हैं, उनकी सर्किट सिटिंग यानी कि उनकी एक ब्रांच कहाँ कहाँ पे बैठी। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल पर ज्वाइन बटन दबा के मेंबर भी बन सकते हैं, हेल्प भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपको जेन्युइन डाउट्स के जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। तो जब हमारा संविधान बना, हमारे संविधान जब बना और हमारा संविधान बनना शुरू हो गया था 1946 में, 1946 में, जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी थी। फाइनली हमारा संविधान प्रोमलगेट होगा 1950 को, इस पर हस्ताक्षर पर जाएंगे 26 नवंबर 1949 को। यहाँ पे हमारे संविधान में ट्राइब्यूनल्स को नहीं जोड़ा गया। हमारे संविधान में फर्स्ट टाइम ट्राइब्यूनल्स को जोड़ा गया फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के थ्रू। तो इस बयालीसवें संशोधन ने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ा पार्ट 14 ए, और इस पार्ट 14 ए का टाइटल था ट्राइब्यूनल्स, और इसके अंदर दो आर्टिकल्स को जोड़ा गया, एक था आर्टिकल 323 ए, एक था आर्टिकल 323 B, article 323 A, article 323 B. Article 323 A deal करता है एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल से, आर्टिकल 323 बी डील करता है ट्राइब्यूनल्स फॉर अदर मैटर्स से। ओके, ये जो ट्राइब्यूनल नाम का शब्द है ये किस शब्द से निकला है? ट्रिब्यून नाम के शब्द से मिल रहा है। ट्रिब्यून्स का मतलब क्या होता था? Magistrates of the classical Roman Republic. तो क्लासिकल रोमन रिपब्लिक के जो मैजिस्ट्रेट्स थे उनको बोला जाता था ट्रिब्यून्स, और इसी के थ्रू ये वर्ड आया है ट्राइब्यूनल। ट्राइब्यूनल को एक्चुअली में it was referred to the office of the tribunes, यानी ये जो ट्रिब्यून्स थे, जो मैजिस्ट्रेट्स थे, इनका जो ऑफिस हुआ करता था बेसिकली उसको ट्राइब्यूनल रेफर किया जाता था उस समय पे। और अब ये ट्राइब्यूनल शब्द हमारे यहाँ पे भी इस्तेमाल किया जा रहा है।
तो ट्रिब्यून समझ में आ गया ना क्या है? Magistrates, Roman official under the monarchy, और अंडर द मोनार्की तो ऑब्वियसली बात है on behalf of monarchy Roman official काम करता था, तो इसके पास ताकत भी काफी सारी थी। ठीक है, चलिए वो एक अलग चीज है। तो आर्टिकल 323 ए, आर्टिकल 323 बी, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे आर्टिकल 323 ए की। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि जरूरत क्या है इन Tribunals को बनाने की। To overcome the situation that arose due to pendency of cases in various courts, domestic tribunals and other tribunals have been established under different statutes herein referred to as tribunals. यानी कि भैया जुडिशरी के ऊपर जो इतना लोड है, और कौन सी judiciary, subordinate judiciary, high court, supreme court, specially high court और सुप्रीम कोर्ट, इनके ऊपर जो इतना वर्कलोड है, इन वर्कलोड को कम करने के लिए कुछ स्पेसिफिक प्रकार के केसेस को एक अलग ऑर्गेनाइजेशन को रेफर कर दो। तो इसलिए बात कही गई कि आप Tribunals बनाओ। सबसे पहले बात की जाए तो आर्टिकल 323 ए, आर्टिकल 323 ए पार्लियामेंट को यह ताकत देता है कि Administrative Tribunals को बनाया जा सकता है for the adjudication of disputes relating to recruitment and condition of, condition of service persons appointed to public services of the center, state, local bodies, public corporation and other public authorities. यानी कि केंद्र की, राज्यों की, लोकल बॉडीज की यानी पंचायत, म्युनिसिपैलिटीज, पब्लिक कॉर्पोरेशन और अदर पब्लिक अथॉरिटीज, यहाँ पे जो लोग काम करते हैं, अगर उन लोग को काम करते वक्त ऐसा लगता है कि उनकी सर्विस कंडीशंस के हिसाब से उनको बेनिफिट्स नहीं मिले, उनके खिलाफ डिपार्टमेंट में किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, तो ऐसे केसेस में वो लोग Administrative Tribunals के पास जा सकते हैं। तो basically these administrative tribunals they adjudicate disputes and complaints with respect to recruitment and conditions of service of persons appointed to public services and posts in connection with the affairs of the union and states. समझ गए? मतलब कि यूनियन और स्टेट्स के अफेयर्स से रिलेटेड अगर वहां पे कोई पब्लिक सर्विस और पोस्ट का कोई इशू आता है, यानी किसी एक पब्लिक सर्वेंट के अगेंस्ट, चाहे वो केंद्र का पब्लिक सर्वेंट हो चाहे वो राज्य का पब्लिक सर्वेंट हो, उसको लगता है कि उसके अगेंस्ट कोई अन्याय हुआ है, तो वो कहाँ जा सकता है? Tribunals के पास जा सकता है। तो अब आप बात करोगे कि अगर स्टेट सेंटर सबको यहाँ पे इंसाफ मिल रहा है तो किस हिसाब से इंसाफ मिल रहा है। देखिए दोस्तों, आर्टिकल 323 ए के बाद पार्लियामेंट ने एक एक्ट पास किया जिसका नाम था Administrative Tribunals एक्ट 1985। ये Administrative Tribunals एक्ट में तीन प्रकार के Tribunals को बनाने की बात कही गई। सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो एक Administrative Tribunal बना सकता है जिसका नाम होगा सेंट्रल Administrative Tribunal, और सेंट्रल Administrative Tribunal काम भी कर रहा है। अगर आप किसी भी सरकारी डिपार्टमेंट में काम कर रहे होगे तो कोई ना कोई इश्यू को लेके सेंट्रल Administrative Tribunal में कुछ लोगों ने तो केस डाल के रखा ही होता, कोई सा भी डिपार्टमेंट हो, अगर आप केंद्र सरकार के डिपार्टमेंट में काम करते हो तो।
उसके बाद ये Administrative Tribunals एक्ट 1985 क्या करता है, central government may upon receipt of a request in this behalf from any state government administered establish an administrative tribunal for such state employees. यानी कि भैया सेंट्रल गवर्नमेंट के पास अगर कोई रिक्वेस्ट गई है किसी स्टेट गवर्नमेंट से कि हमारे यहाँ पे भी स्टेट के एम्प्लॉयज के लिए आप एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बना दो, तो सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि पार्लियामेंट एक स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल भी बना सकता है। इनफैक्ट पार्लियामेंट नहीं बोलना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ही बनाएगा, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट को अथॉरिटी कहाँ से मिली है? Administrative Tribunals एक्ट 1985 से। तो एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल एक्ट 1985 के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ताकत है कि वो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बना सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज के लिए। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ताकत है कि अगर कोई राज्य की सरकार उससे रिक्वेस्ट कर रही है कि आप हमारे स्टेट के एम्प्लॉयज के लिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बना दीजिए, तो एक स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बना सकता है। और अगर दो या दो से ज्यादा स्टेट्स डिमांड करते हैं ज्वाइंट ट्राइब्यूनल की, तो सेंट्रल गवर्नमेंट एक ज्वाइंट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल भी अपॉइंट कर सकता है। हालांकि ऐसे ट्राइब्यूनल को अपॉइंट करने से पहले जितने भी स्टेट्स के गवर्नर है ना, उनसे डिस्कशन होगा। स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल को जब बनाया जा रहा होगा ना, तो जिस स्टेट का एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बनाया जा रहा होगा तो उसके गवर्नर से डिस्कशन होगा। और जब गवर्नर से डिस्कशन होगा मतलब गवर्नर के पीछे जो council of ministers head by chief minister बैठे हैं उनसे डिस्कशन होगा। और अगर ज्वाइंट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बन रहा है तो जितने भी गवर्नर्स हैं उस ज्वाइंट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल के अंदर आने वाले स्टेट के उनके गवर्नर के साथ डिस्कशन होगा। ओके, तो भैया एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बना सकता है और स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बना सकते हैं। इससे हुआ ये, इन एडमिनिस्ट्रेटिव Tribunals को बनाने से हुआ क्या, इन Administrative Tribunals को बनाने से हुआ ये दोस्तों कि देखिए जो इन पब्लिक सर्वेंट्स का प्रॉब्लम्स होती थी ना, उनके इश्यूज के लिए एक स्पेसिफिक कोर्ट आ गया। पहले क्या होता था कि ये लोग हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट भागते रहते थे। अब क्या है कि ये लोग सीधे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल जाएंगे, सीधे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के पास ये लोग जा ही नहीं सकते। बात की जाए सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल को, तो इसको बनाया गया 1985 में, 1985 में। प्रिंसिपल बेंच है इसकी दिल्ली में और उसकी एडिशनल बेंच भी है बहुत सारी स्टेट्स में। तो प्रिंसिपल बेंच दिल्ली में 17 रेगुलर बेंचेस हैं, जिसमें से 15 ऑपरेट करती हैं कहाँ पे, principal seats of high court पे, और दो हैं जयपुर लखनऊ में। जयपुर और लखनऊ आप कह सकते हो कि प्रिंसिपल्स ये बेंच ऑफ हाई कोर्ट नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल बात की जाए कहाँ कहाँ पे बेंचेस हैं, 17 बेंचेस हैं सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल की, और इन 17 में दिल्ली वाली बेंच इंक्लूडेड है। तो एक तो दिल्ली की हो गई, एक हो गई इलाहाबाद की। अब इलाहाबाद में हाई कोर्ट में भी है, और मैंने बताया कि लखनऊ में भी सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल की बेंच है, तो इलाहाबाद में भी कैट की बेंच है, लखनऊ में भी कैट की बेंच है। इलाहाबाद वाले इलाकों में लखनऊ इंटरफेयर नहीं करता, लखनऊ वाले इलाके में इलाहाबाद बेंच इंटरफेयर नहीं करती। तो दिल्ली, इलाहाबाद, लखनऊ, कटक, हैदराबाद, हैदराबाद के अंदर आंध्र प्रदेश, तेलंगाना दोनों आते हैं, बेंगलोर, मद्रास बेंच, मद्रास बेंच के अंदर तमिलनाडु पुडुचेरी दोनों आते हैं। एर्नाकुलम बेंच तो केरला और लक्षद्वीप दोनों आते हैं। बॉम्बे बेंच में महाराष्ट्र, गोगरा, गोवा, दादरा नागर हवेली, दमन एंड दीव। अहमदाबाद बेंच के अंदर गुजरात, फिर Jodhpur, Jaipur bench, Chandigarh bench, Jabalpur bench, Patna bench, Calcutta bench, Guwahati bench. तो ये सत्रह बेंचेज हैं टोटल सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल की, जिसमें से एक मेन बेंच है वो है दिल्ली वाली बेंच। कैट की बात की जाए so it exercises original jurisdiction in relation to recruitment and all service matters of public servants covered by it. मतलब कि पब्लिक सर्वेंट्स जो सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विस में काम कर रहे हैं उससे रिलेटेड सारे मैटर्स देखेगा सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल। यहाँ पे ऑल इंडिया सर्विसेज के लोग भी इन्वॉल्व हैं, तो आप आईएएस बनोगे, आईपीएस बनोगे, इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज में जाओगे, आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कहाँ जाओगे, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल के पास जाओगे। सेंट्रल की सिविल सर्विसेज में तो आईईएस बन गए, हालांकि आईएएस पोस्ट को हटा ही रहे हैं, रेलवेज में काम करते हैं, ऑल इंडिया सर्विसेज में civil post under the centre, और डिफेंस सर्विसेज में मान लीजिए आप सिविलियन एम्प्लॉय हैं, तो कल की डेट में आप एसएससी क्वालिफाई करके असिस्टेंट बनते हो और असिस्टेंट बनते हो इन डिफेंस मिनिस्ट्री, तो आप काम तो डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर कर रहे हो बट आप एक सिविलियन एम्प्लॉय हो, तो अगर आपको अपने सर्विस प्रॉब्लम्स हैं कुछ तो आप सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल पे जाओगे। लेकिन जो लोग मिलिट्री के मेंबर है, डिफेंस फोर्सेस के मेंबर है, तो चाहे वो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स हो, चाहे वो मिलिट्री नेवी एयरफोर्स के मेंबर्स हो, उनके जो मेंबर्स हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट के जो स्टाफ है, फिर पार्लियामेंट का जो सेक्रेटेरियल स्टाफ है, इनको कवर नहीं करते हैं सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल, याद रखिएगा। तो डिफेंस के मेंबर्स, सुप्रीम कोर्ट के ऑफिसर्स और स्टाफ और पार्लियामेंट का सेक्रेटेरियल स्टाफ, ये ट्राइब्यूनल के अंदर नहीं आते। तो सुप्रीम कोर्ट के स्टाफ से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स होगी वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस देखेंगे, पार्लियामेंट के सेक्रेटेरियल स्टाफ से रिलेटेड जो भी चीजें होंगी वो पार्लियामेंट देखेगा। इसमें सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल इंटरफेयर नहीं कर सकता है। और डिफेंस तो डिफेंस है, डिफेंस के जो मेन वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए वहां पे उनके अलग आर्म्ड फोर्सेस ट्राइब्यूनल होते हैं। कैट की बात की जाए तो कैट एक मल्टी मेंबर बॉडी है, इसमें एक चेयरमैन होता है, बहुत से मेंबर्स होते हैं। शुरुआत में जब कैट था तो चेयरमैन वाइस चेयरमैन दोनों होता था। 2006 में वाइस चेयरमैन की पोस्ट हटा दी गई, किसके through? Administrative tribunals amendment act 2006 के थ्रू। यहाँ पे मैंने बता रखा है कि किन किन जगहों पे इस कैट का ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है। All India services, persons appointed to any services of the union और civil post, civilians appointed to defence services और पोस्ट रिलेटेड डिफेंस सिविलियंस, याद रखना, एम्प्लॉयज ऑफ पीएसयू और पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस were notified by the government. तो ये तो इसका मैंडेट हो गया, ओके ठीक है। अच्छा, वाइस चेयरपर्सन नहीं होता सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल का, केवल एक चेयरमैन है और पैंसठ मेंबर्स हैं सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स के। ये जो मेंबर हैं सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल के, ये जुडिशियल फील्ड से भी आते हैं और ये आपके एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रीम से भी आते हैं। तो members of the central administrative tribunal they also come from judicial field and also from administrative field. इनको अपॉइंट कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है। ये लोग पांच साल के लिए ऑफिस में आते हैं और इनका रिटायरमेंट होता है पैंसठ साल की उम्र पे अगर वो चेयरमैन है सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल का, और बासठ साल की उम्र पे अगर वो मेंबर है सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल का।
अगर आपको अपॉइंट करना है टू एनीवन, मतलब आपको किसी को सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल का मेंबर या चेयरमैन अपॉइंट करना है, तो इसके लिए कमेटी बनाई गई है जो कि एक हाई पावर्ड सिलेक्शन कमेटी है, जिसके एक जज होते हैं, जिसके हेड होते हैं आ सिटिंग जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो भैया सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव Tribunals के मेंबर को चुनने के लिए जो कमेटी होगी उस कमेटी को कौन हेड करेगा? A sitting जज of the supreme court. और उस सिटिंग जज of the supreme court को कौन रिकमेंड करेगा? Chief justice of India. Overall sitting जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट जिन जिन लोगों को भी बोलेगा कि हाँ भाई इसको आप मेंबर अपॉइंट करो, और appointment committee of the cabinet उस मेंबर के नाम पे अगर हामी भरती है तो कैट में उस पर्टिकुलर मेंबर को अपॉइंट कर दिया जाएगा। फिर कैट के काम करने के तरीके को देखते हैं। जब भी कोर्ट्स काम करती हैं दोस्तों, वो एक सिविल प्रोसीजर कोड से हिसाब से काम करते हैं। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जब काम करती है, नॉर्मल का 1908 का जो सिविल प्रोसीजर कोड है उसके हिसाब से काम किया जाता है। लेकिन यहाँ पे जो Tribunals हैं, सेंट्रल Administrative Tribunals, ये लोग प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस के हिसाब से भी काम कर सकते हैं, तो अपनी अप्रोच को फ्लेक्सिबल रख सकते हैं ये ऑर्गेनाइजेशन। अगर किसी एक एग्रीव्ड पब्लिक सर्वेंट को जाना है कैट में तो केवल पचास रुपए की फीस पड़ती है। वो खुद भी जा सकता है, खुद को भी रिप्रेजेंट कर सकता है, या फिर एक लॉयर के थ्रू भी अपने आप को रिप्रेजेंट करवा सकता है। कैट ने मान लीजिए ऑर्डर दिया, तो पहले क्या होता था कि कैट के ऑर्डर के अगेंस्ट अगर अपील होगी तो सुप्रीम कोर्ट में होगी। बाद में चंदन चंद्र कुमार केस, चंद्र कुमार केस 1997 में था। चंद्र कुमार केस के थ्रू सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, इसको बोला जाता है Chandra Kumar case versus union of India 1997। यहाँ पे clause two D of article 323 A was declared as unconstitutional. क्या था पहले? पहले यह था दोस्तों कि भैया सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल के डिसीजन के अगेंस्ट हाई कोर्ट में नहीं जा सकते थे, सीधे सुप्रीम कोर्ट जाते थे। चंद्र कुमार केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल अगर कोई डिसीजन देता है तो उसके अगेंस्ट जो फर्स्ट अपील होगी ना, वो उसके सबसे पास वाली जो बेंच होगी ना हाई कोर्ट की, उसके पास जाएगी। यानी कैट के ऑर्डर की अगेंस्ट पहली अपील जाएगी हाई कोर्ट के पास। अगर हाई कोर्ट में भी आपको न्याय नहीं मिलता है तो आप सुप्रीम कोर्ट आ सकते हो। यानी हाई कोर्ट के पास जो जुरिस्डिक्शन नहीं था, appellate jurisdiction in case of central administrative tribunal, इस चीज को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने बोला हाई कोर्ट के पास सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल के केस में अपीलेट जुरिस्डिक्शन है। ओके, तो ये बात बोली गई। तो जो भी अपील होंगी against the order of CAT, they will lie before the division bench of the concerned high court. यानी ऑब्वियस सी बात है कि अगर इलाहाबाद या लखनऊ बेंच में कैट का कोई ऑर्डर आता है और उसके अगेंस्ट अपील करनी है तो भैया आप इलाहाबाद हाई कोर्ट में अपील कर दो, ठीक है। तो ये चीज हो गई। फिर आगे बात की जाए कैट के ऑर्डर के अगेंस्ट अब आप सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते, आपको पहले हाई कोर्ट जाना पड़ेगा और हाई कोर्ट के बाद फिर आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो। फिर फाइनली आते हैं स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल के। The administrative tribunals act of 1985, इन्होंने स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल भी स्टैब्लिश किए। 2019 में स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल सेटअप किए गए थे 9 स्टेट्स के लिए, मतलब 2019 तक इतने स्टेटों में थे सैट, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा, कर्नाटका। तो ये नौ, नौ स्टेट्स आपको नजर आ रहे हैं यहाँ पे, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल और केरला। 2019 में यहाँ तक सेटअप, इतने सैट सेटअप हो चुके थे। मध्य प्रदेश, तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश के ट्राइब्यूनल्स को अबॉलिश कर दिया गया, स्टेट ट्राइब्यूनल्स को, लेकिन हिमाचल प्रदेश ने फिर से अपना सैट रीस्टैब्लिश कर लिया और तमिलनाडु ने रिक्वेस्ट की है कि हमको अपना स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल फिर से बनाना है। स्टेट गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा ने रिक्वेस्ट की है कि हमको अपना उड़ीसा एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल हटाना है। सैट करेगा क्या? जो काम कैट करता है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए, वही काम सैट करेगा स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए। तो स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज से रिलेटेड अगर जो भी प्रॉब्लम वगैरह होंगी उनको कौन रिजॉल्व करेगा? रिजॉल्व करेगा सैट करेगा। Chairman and members of the SAT को कौन अपॉइंट करेगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Chairman and the members of SAT are appointed by president after consultation with the governor of the state concern. यानी कि जिस स्टेट में भी वो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल की बेंच है, वहां के चेयरमैन को अगर आपको अपॉइंट करना है या मेंबर को अपॉइंट करना है तो भैया प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा after consulting with the governor of that particular state. यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल के जब मेंबर्स और चेयरमैन का अपॉइंटमेंट हो रहा था, चाहे जुडिशियल मेंबर हो चाहे एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर हो, कोई भी हो, उस केस में वो हाई पावर्ड सिलेक्शन कमेटी थी जिसमें सिटिंग जज ऑफ the supreme court था वो था, और appointment committee of the cabinet थी। स्टेट के एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल का चेयरमैन या मेंबर का अपॉइंटमेंट होगा तो करेगा कौन? President after consulting with the governor of the state concern. और ज्वाइंट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल भी बनाया जा सकता है जब दो या दो से ज्यादा स्टेट्स रिक्वेस्ट करें कि भाई एक ज्वाइंट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बनाया जाना चाहिए। ज्वाइंट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल्स के चेयरमैन और मेंबर्स को भी प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा after consultation with governors of the concern states. फिर आ जाते हैं सबसे आसान पार्ट पे, आर्टिकल 323 बी। पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर को आर्टिकल 323 बी के थ्रू ऑथराइज किया गया है कि वो और कुछ पर्पसेस के लिए भी और कुछ डिस्प्यूट्स के एडजुडिकेशन के लिए भी Tribunals को स्टैब्लिश कर सकते हैं। वो कौन-कौन से डिस्प्यूट्स हैं? टैक्सेशन के लिए, foreign exchange, import and export के लिए, इंडस्ट्रियल एंड लेबर के लिए, लैंड रिफॉर्म्स के लिए, सीलिंग एंड अर्बन प्रॉपर्टी के लिए, ceiling elections to parliament and state legislature के लिए, फूड स्टफ के लिए, रेंट और टेनेंसी राइट्स के लिए। तो इनके लिए भी आपके Tribunals स्टैब्लिश किए जा सकते हैं आर्टिकल 323 बी के अंदर। लेकिन आर्टिकल 323 ए और आर्टिकल 323 बी के अंदर जो ट्राइब्यूनल सेटअप किए जाते हैं, इनके बेसिक डिफरेंस को समझना जरूरी है।
देखिए आर्टिकल 323 ए बोलता है कि भाई Tribunals बनेंगे केवल पब्लिक सर्विस मैटर से रिलेटेड। आर्टिकल 323 बी बोलता है कि Tribunals आप दूसरे मैटर से रिलेटेड बना सकते हो, और वो दूसरे मैटर्स कौन से हैं तो वो यहाँ पे लिखे हुए हैं, मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए। फिर दूसरा पॉइंट क्या बोलता है, आर्टिकल 323 ए के अंदर जो Tribunals बनेंगे उनको केवल पार्लियामेंट बना सकता है, लेकिन आर्टिकल 323 बी के अंदर जो Tribunals बनेंगे उनको पार्लियामेंट ही बना सकता है, स्टेट लेजिस्लेचर बना सकता है। ऑब्वियस सी बात है, पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर उन Tribunals को बनाएंगे, उन मैटर्स में Tribunals को बनाएंगे जो मैटर पार्लियामेंट की या स्टेट लेजिस्लेचर की लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस में आते हैं। यानी स्टेट लेजिस्लेचर के पास जिन जिन सब्जेक्ट्स में नियम कानून बनाने की ताकत है, केवल उन सब्जेक्ट से रिलेटेड ही ट्राइब्यूनल बना सकती है स्टेट। तो पार्लियामेंट के पास जो ताकत है उस ताकत के Tribunals को स्टेट लेजिस्लेचर नहीं बना सकता, बट अपनी ताकत के अंदर के Tribunals को स्टेट लेजिस्लेचर बना सकता है। उसी तरीके से पार्लियामेंट किसी स्टेट लिस्ट वाले सब्जेक्ट पे ट्राइब्यूनल नहीं बना सकता। फिर आर्टिकल 323 ए की बात की जाए तो 323 ए में सेंटर के लिए एक ही ट्राइब्यूनल है। वो अलग बात है कि सेंटर के लिए जो एक ट्राइब्यूनल है सेंट्रल Administrative Tribunal, उसकी पूरे देश में बेंचेस हैं, टोटल 17 बेंचेस हैं। वहीं पे एक स्टेट के लिए एक ट्राइब्यूनल बनाया जा सकता है, या फिर एक या एक से ज्यादा स्टेट्स के लिए एक ट्राइब्यूनल बनाया जा सकता है, या फिर एक स्टेट या फिर एक यूनियन टेरिटरी या दो स्टेट एक यूनियन टेरिटरी, इस तरीके के कॉम्बिनेशन से भी Tribunals बनाए जा सकते हैं आर्टिकल 323 ए में। लेकिन आर्टिकल 323 ए में जब ट्राइब्यूनल बनेंगे ना तो हायरार्की की बात नहीं आती, वो अपने अलग बन रहे हैं अपनी अलग लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस के साथ। There is no case of hierarchy. तो ऐसा नहीं है कि स्टेट Administrative Tribunal बना तो स्टेट Administrative Tribunal जो भी सेंट्रल Administrative Tribunal बोलेगा वो मानेगा, नहीं। Central Administrative Tribunal central government के एम्प्लॉयज के लिए बना है, state Administrative Tribunal state government के एम्प्लॉयज के लिए बना है। तो ऐसा नहीं कि कल की डेट में कैट सैट से बोलने लगे कि ऐसा कर दो तो सैट को करना पड़ेगा, नहीं, सैट का पर्पज ही अलग है, समझ गए। लेकिन आर्टिकल 323 बी के अंदर जब Tribunals बनते हैं तो हायरार्की आ जाती है प्ले में। तो लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड अगर Tribunals बनाए जाने स्टेट गवर्नमेंट के साथ, तो हो सकता है कि भाई रूरल लेवल पे बनाया जाए, विलेज लेवल पे, विलेज लेवल के बाद ब्लॉक लेवल पे बनाया जाए, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बनाया जाए। तो अगर इन तीनों लेवल्स पे अलग अलग Tribunals बनाए जा सकते हैं तो ऑब्वियसली बात है डिस्ट्रिक्ट लेवल वाला ट्राइब्यूनल ब्लॉक से ऊपर होगा, ब्लॉक के लेवल वाला ट्राइब्यूनल उस पर्टिकुलर विलेज से ऊपर होगा, ठीक है। तो फाइनली एक बात यहाँ पे, In Chandra Kumar case 1997, Supreme Court declared those provisions of these two articles which excluded the jurisdiction of High Courts and Supreme Courts as constitutional. Chandra Kumar case ने ये बोला कि Tribunals जो भी डिसीजन देंगे उनके अगेंस्ट जुडिशियल रिव्यू की ताकत है लोगों के पास। यानी Tribunals अगर कोई गलत डिसीजन देता है मान लीजिए, तो लोगों के पास ये अधिकार है कि वो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं, सीधे सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं जा सकते हैं। पहले हाई कोर्ट के पास जाएंगे और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल ने कोई डिसीजन दे दिया तो वो डिसीजन पक्का हो गया और उसके खिलाफ कुछ हो ही नहीं सकता, बिल्कुल हो सकता है। कैट के डिसीजन के अगेंस्ट आप पहले हाई कोर्ट के पास जा सकते हो और फिर सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हो।
फिर कुछ और प्रकार के भी Tribunals होते हैं, जैसे कि water disputes tribunal, stand alone tribunal, armed forces tribunal, income tax appellate tribunal, national green tribunal, ये सब तरीके के Tribunals बना रखे हैं। इन सब चीज़ों के बारे में मैंने अलग अलग से बात कर, जैसे एनजीटी पे मैंने वीडियो बना रखी है, आर्म्ड फोर्सेस ट्राइब्यूनल को भी मैंने laxmikanth में समझा रखा है, पहले की वीडियोस देखेंगे तो आपको पता होगा। तो ये ट्राइब्यूनल चैप्टर दोस्तों यहाँ पे खत्म होता है। अगले चैप्टर में हम लोग पहुंच जाएंगे कहाँ पे, अगले चैप्टर में हम लोग पहुंचेंगे सबऑर्डिनेट कोर्ट्स पे। सबऑर्डिनेट कोर्ट्स बहुत ढंग तरीके से आपको समझाऊंगा। Thank you for watching friends, thank you for your patience, have a great day.